स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये इंडियन प्रीमियर लीग का सत्रहवां match Gujarat Titans versus Punjab Kings की टीम के बीच में खेला जाएगा। इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों पर डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच फोर्थ अप्रैल शाम साढ़े सात बजे से नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी ट्वेंटी का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये बैटिंग के लिए काफी अच्छा विकेट रहता है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ का एक सौ उनहत्तर का रहा है। इसके अलावा दोस्तों पे जो विकेट मिलते हैं वो पेसर्स को ज्यादा मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस वेन्यू के बारे में थोड़ा सा और जाने तो टोटल टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के यहाँ पे अभी तक उनतीस मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से तेरह बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, पंद्रह बार यहाँ पे चेसिंग करने वाली टीम जीती है और एक मैच टाई रहा है। यानी कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बैटिंग फर्स्ट और सेकंड में उतना कोई खास अंतर रहता नहीं है। अब हम लोग यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो जो यहाँ पे टोटल उनतीस मैचेस खेले गए हैं उसमें से सात बार एक सौ पचास के बिलो स्कोर रहा है, आठ बार एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में गया है, आठ बार एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में रहा और छह बार यहाँ पे एक सौ नब्बे के ऊपर भी स्कोर जा चुका है। यानी कि ओवरऑल बैटिंग के लिए काफी अच्छा ये विकेट रहता है। कोई टीम यहाँ पे खुद खराब ना खेले तो काफी अच्छा स्कोर बनाया जा सकता है। अब हम लोग यहाँ पे पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो जो लास्ट उन्नीस टी ट्वेंटी के मैचेस इस वेन्यू पर खेले गए हैं, अगर आप लोग उनमें देखोगे तो यहाँ पे एक सौ छप्पन विकेट पेसर्स को मिले हैं, वहीं छियासठ विकेट स्पिनर ने निकाले हैं। यानी कि आप लोग यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो यहाँ पे पेसर्स काफी ज्यादा आगे रहते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों जो इसी सीरीज के दो मैचेस अभी तक इसी वेन्यू पे खेले गए हैं, उन दोनों मैचेस का आप लोग यहाँ पे स्कोर कार्ड भी देख सकते हो ताकि आपको यहाँ पे थोड़ा सा और समझ में आए। तो दोस्तों जो लास्ट मैच यहाँ पे खेला गया वो यहाँ पे S R H versus G T के टीम के बीच में हुआ, जिसमें एस आर एच की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ बासठ बनाए आठ विकेट के नुकसान पे और जीटी की टीम ने इसको चेस किया एक सौ अड़सठ बनाकर तीन विकेट के नुकसान पे लगभग बीसवें ओवर में। अब इस मैच में आप देखोगे पेसर्स को छह विकेट मिले, स्पिनर को चार मिले, चेसिंग करने वाली टीम ने इस मैच को विन किया है। उससे पहले यहाँ पे मैच हुआ जीटी वर्सेस एमआई की टीम के बीच में हुआ, जिसमें जीटी की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए यहाँ पे एक सौ अड़सठ बनाए और एमआई की टीम को एक सौ बासठ पर रोक दिया। ये वाला मैच एमआई की टीम सिर्फ छह रन से हार गई थी। अब यहाँ पे आप देखोगे पेसर्स को तेरह विकेट मिले, स्पिनर को सिर्फ दो विकेट मिले और चेसिंग करने वाली टीम इस मैच को हारी है। तो आप ये चीज यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले बात कर लेते हैं गुजरात टाइटंस की टीम के बारे में।
तो दोस्तों गुजरात टाइटंस की टीम की बात करें तो गुजरात टाइटंस की टीम ने इस सीरीज में टोटल अभी तक तीन मैचेस खेले हैं, जिसमें से दो जीते हैं, एक हारा, यानी कि काफी अच्छा इनका अभी तक परफॉर्मेंस रहा है। अब हम लोग यहाँ पे गुजरात टाइटंस की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग यहाँ वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करें शुभमन गिल की, काफी बेहतरीन टी ट्वेंटी के खिलाड़ी है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ओवरऑल देखोगे छत्तीस का एवरेज रखते हैं इस सीरीज में, हालांकि उतनी बड़ी पारी अभी तक नहीं आई है पर आ सकती है। इनका देखोगे छत्तीस, आठ और इकतीस इस तरह से स्कोर रहा है। इससे पहले रिसेंट फॉर्म भी देखना चाहो तो फॉर्म भी देख सकते हो, फॉर्म भी काफी अच्छा है। रिद्धिमान साहब विकेट कीपर बल्लेबाज है, इनको भी ट्राई कर सकते हो क्योंकि विकेट कीपिंग का भी इनके पास एडवांटेज रहता है और ओपनिंग करते हैं। ओवरऑल 25 का एवरेज है। यहाँ पे आप रिसेंट इस, इसी सीरीज का तीन मैचेस का देख सकते हो, बाकी इससे पहले भी जो मैचेस रहे उनका भी रिसेंट फॉर्म आप लोग यहाँ पे देख के चल सकते हो। साई सुदर्शन भी दोस्तों काफी अच्छे प्लेयर है, अड़तीस का एवरेज रखते हैं। रिसेंट देखोगे पैंतालीस, सैंतीस, पैंतालीस इस तरह से स्कोर रहा है, बाकी इससे पहले का भी देख सकते हो। विजय शंकर है, right batting right medium bowling डालते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग कराते हैं, बॉलिंग इस सीरीज में नहीं कराई है, बाकी आप लोग इनको जीएल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग के लिए उतने अच्छे नहीं रहेंगे। इनके अलावा डेविड मिलर, तो दोस्तों डेविड मिलर और विजय शंकर इन दोनों का बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे भी हो सकता है। लास्ट मैच में आपने देखा होगा डेविड मिलर ऊपर आए थे, विजय शंकर इनके नीचे आए थे, तो इनका बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे भी हो सकता है। डेविड मिलर पैंतीस का एवरेज रखते हैं, टी ट्वेंटी के काफी अच्छे प्लेयर हैं। फर्स्ट बैटिंग में ट्राई करना चाहो अपनी स्मॉल लीग की टीम में भी लेके जा सकते हो। यहाँ पे इस, इस सीरीज में देखोगे चवालीस, इक्कीस, बारह इस तरह से इनका परफॉर्मेंस रहा है, इससे पहले का भी देख सकते हो। अजमतुल्ला ओमरजाई ये भी आपके इंपॉर्टेंट है क्योंकि लगभग तीन से चार ओवर की आपको बॉलिंग देते हैं, तीन तीन ओवर की बॉलिंग करा रहे हैं और बैटिंग आ गई तो बैटिंग भी अच्छी बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं। तो एक ऑलराउंडर है, इनको आप लोग अपनी टीम में लेके चल सकते हो। राहुल तेवटिया को एक जीएल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं लेना है। राशिद खान आपके यहाँ पे मस्ट पिक है, चार ओवर देते हैं, बैटिंग आ गई तो बैटिंग से भी अच्छी खासी हिटिंग कर लेते हैं, तो ये भी आपके मस्ट पिक रहने वाले हैं। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे उमेश यादव है, राइट हैंड फास्ट बॉलिंग डालते हैं, एक सौ छियासी मैचेस में एक सौ तिरानवे विकेट हैं, इनको आप लोग ट्राई करना चाहो कर सकते हो। बाकी इनके ओवर कट जाते हैं इस वजह से स्मॉल लीग में रिस्की है, पर जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो या फिर अगर जीटी की टीम पहले बॉलिंग करे तो स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, कोई खराब ऑप्शन नहीं है। Noor Ahmad left arm chinaman गेंदबाज है, काफी अच्छे स्पिनर हैं, इनको ट्राई करना चाहो आप स्मॉल लीग की टीम में भी कर सकते हो। तिरासी मैचेस में अट्ठासी विकेट टी ट्वेंटी में अभी तक निकाल चुके हैं। यहाँ पे एक मैच खेला है जिसमें एक विकेट है, उससे पहले का फॉर्म भी देखोगे तो लगभग फॉर्म एवरेज रहा है। Darshan Nalkande right hand fast medium bowling डालते हैं, बयालीस मैचेस में पैंसठ विकेट हैं। लास्ट मैच के लिए विकेट लेस रहा है, उससे पहले का फॉर्म देखोगे लगभग ठीक ठाक रहा है। इनको दोस्तों जीएल में जरूर ट्राई कर लेना।
नालकंडे आपके जीएल के अच्छे पिक रहेंगे। मोहित शर्मा आपके यहाँ पे स्मॉल लीग में भी मस्ट पिक रहेंगे अगर जीटी की टीम पहले बॉलिंग करो। और रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो काफी अच्छा रहा और ये डेथ में बॉलिंग कराते हैं, फर्स्ट बॉलिंग में ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो बेंच पर बैठने वाले हैं उन सबका आप लोग यहाँ पे स्टार्ट्स देख के चल सकते हो। बाकी इनमें से कोई भी खेलता है उसका स्टार्ट्स आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल जाता है, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। अब हम लोग यहाँ पे इनके स्टार्टिंग ओवर और डेथ ओवर्स के बॉलर्स की बात करें तो यहाँ से आपको स्टार्टिंग में अजमतुल्ला, ओमरजाई, उमेश यादव ये स्टार्टिंग में देखेंगे। डेथ ओवर्स में आपको यहाँ पे मोहित शर्मा, राशिद खान और इनके साथ में अगर स्पेंसर जॉनसन खेल जाते हैं तो वो भी डेथ में आते हैं। अब हम लोग यहाँ पे दोस्तों बात कर लेते हैं पंजाब किंग्स की टीम के बारे में। तो दोस्तों पंजाब किंग्स की टीम की बात करें तो पंजाब किंग्स की टीम ने यहाँ पे इन्होंने भी तीन मैचेस पंजाब किंग्स की टीम ने भी खेले हैं, जिसमें से एक जीता है, दो हारे हैं, तो ये इनका परफॉर्मेंस रहा है। अब हम लोग यहाँ पे पंजाब किंग्स की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग यहाँ वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर की अगर हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें शिखर धवन की, अपने टीम के कैप्टन है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, आईपीएल में इनका परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा रहा है और रहता है और ओवरऑल भी इंपॉर्टेंट है। तैतीस का एवरेज है, यहाँ पे देखोगे सत्तर, पैंतालीस, बाईस इस तरह का इनका परफॉर्मेंस रहा है। इससे पहले का रिसेंट देख सकते हो। जॉनी बेयरस्टो अच्छे खिलाड़ी, मैं शुरू से बोल रहा हूँ अच्छे प्लेयर हैं, पर रिसेंट इनका उतना अच्छा नहीं रहा है। हालांकि लास्ट में यहाँ पे काफी अच्छे टच में लगे, बयालीस रन की काफी अच्छी पारी रही, आप लोग अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। प्रभ सिमरन सिंह है, राइटी बैटिंग करते हैं, तैतीस का एवरेज है, सब्स्टिट्यूट प्लेयर के तौर पे लास्ट मैच में खेले। इनको आप लोग जीएल में जरूर ट्राई कर लेना, या फिर आप लोग रिस्क लेना चाहो तो स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, ये भी अच्छे प्लेयर हैं, तो इनको आप लोग जीएल स्मॉल लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे जितेश शर्मा है, विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, इनको भी आप लोग ट्राई करना चाहो कर सकते हो। सत्ताईस का एवरेज रखते हैं, इनका आप रिसेंट देखोगे छह, सत्ताईस, नौ ये रहा है, पर ये भी दोस्तों एक टैलेंटेड प्लेयर है, अच्छी खासी हिटिंग कर लेते हैं और विकेट कीपिंग भी करते हैं, तो फर्स्ट बैटिंग आप लोग चाहो इनको भी ट्राई कर सकते हो। बैटिंग ऑर्डर हालांकि जितेश शर्मा और लिविंग स्टोन का ऊपर नीचे भी हो सकता है। लिविंग स्टोन की यहाँ, यहाँ पे लिविंग स्टोन की बात करें, राइट ही बैटिंग करते हैं, ऑफ ब्रेक बॉलिंग डालते हैं, दो सौ छप्पन मैच में छह हजार से ज्यादा रन है, अट्ठाईस का एवरेज, एक सौ पांच विकेट है। यहाँ पे रिसेंट में बॉलिंग नहीं करा रहे हैं, प्योर बल्लेबाज के तौर पे ही तीनों मैचेस में खेले हैं, अच्छे हिटर हैं, फर्स्ट बॉल फर्स्ट बैटिंग में ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, वैसे दोनों इनिंग में कर सकते हो, अच्छे खिलाड़ी हैं। सैम करन है, लेफ्टी बैटिंग करते हैं, लेफ्ट मीडियम फास्ट बॉलिंग डालते हैं, फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में भी आते हैं, इंपॉर्टेंट है, मस्ट पिक है। अगर पंजाब किंग्स की टीम पहले बॉलिंग करती है कैप्टन बना के भी जा सकते हो, क्योंकि लगभग थ्री राउंड के आसपास आपको बैटिंग भी दे देते हैं और बॉलिंग भी काफी अच्छी कराते हैं। शशांक सिंह है, righty batting right medium bowling डालते हैं, जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं लेना है। हरप्रीत बरार भी आपके जीएल के पिक है, हालांकि स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, पर इनका भी वही बात है, इनके भी ओवर कट सकते हैं, तो इस वजह से स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की है, आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। हर्षल पटेल दोस्तों ये प्लेयर आपके ट्रम्प पिक बन सकते हैं। सिलेक्शन डीले उन पे देखोगे तो काफी कम लोग इनको लेके जाने वाले हैं।
पर अगर पंजाब किंग्स की टीम पहले बॉलिंग करती है, इनको आप लोग ट्रंप पिक के तौर पे ट्राई कर सकते हो, क्योंकि डेथ के बॉलर है और विकेट टेकर है, तो फर्स्ट बॉलिंग में आप लोग इनको लेके जा सकते हो। Kagiso Rabada right and fast bowling डालते हैं, ओवरऑल आप सबको पता है अच्छे बॉलर है। इस सीरीज में भी देखोगे तो तीन मैच में चार विकेट अभी तक निकाल चुके हैं। राहुल चहर का परफॉर्मेंस अभी तक कोई खास नहीं रहा है, पर यह भी दोस्तों एक ठीक ठाक स्पिनर है, तो इनको आप लोग जीएल की टीम में जरूर ट्राई कर लेना। जिस दिन विकेट लेके जाएंगे दो तीन इकट्ठे लेने वाले हैं, तो आप लोग इनको जीएल में जरूर ट्राई करना। अर्शदीप सिंह है, एक सौ अट्ठारह मैचेस में एक सौ पैंतालीस विकेट है, इनको भी आप लोग फर्स्ट बॉलिंग में लेके जा सकते हैं। सॉरी दोस्तों, तो यहाँ पे अर्शदीप को भी आप लोग फर्स्ट बॉलिंग में लेके जा सकते हो। इनके अलावा जो यहाँ पे बेंच पर बैठने वाले हैं उन सबका आप लोग यहाँ पे स्टार्स देख के चल सकते हो। बाकी इनमें से कोई भी खेलता है उसका स्टार्स आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल ही जाता है। बाकी अगर आप लोग फिर भी देखना चाहो तो आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके चल सकते हो, आपको हर एक प्लेयर का यहाँ पे रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग स्टार्टिंग ओवर और डेथ ओवर्स के बॉलर्स की बात करें तो यहाँ से आपको स्टार्टिंग में सैम करन, अर्शदीप सिंह, कागिसो रबाडा, ये आपको स्टार्टिंग में देखेंगे। डेथ ओवर्स में आपको यहाँ पे हर्षल पटेल, कागिसो रबाडा, अर्शदीप सिंह और इनके साथ में सैम करन, ये लोग डेथ के बॉलर हैं, कोई भी आ सकता है। वैसे ज्यादा चांसेस यहाँ पे हर्षल पटेल, इनके साथ में सैम करन और यहाँ पे रबाडा या अर्शदीप, इनमें से किसी एक के रहेंगे। अब जो भी आएगा पता आपको बाद में ही लगेगा, क्योंकि यहाँ पे इनमें से कोई भी आ जाता है। वैसे लास्ट मैच में अगर आप देखोगे तो हर्षल और सैम करन ये लोग डेथ में आए थे। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस के बारे में। तो दोनों टीम्स ने हेड टू हेड में टोटल यहाँ पे तीन मैचेस खेले हैं, जिसमें से दो जीटी की टीम ने जीता है, एक यहाँ पे पंजाब किंग्स की टीम ने जीता है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग जानते हैं top picks by head to head, यानी कि कौन कौन से वो प्लेयर है जिन्होंने हेड टू हेड में अच्छा किया हुआ है, जो अच्छा खेलते हैं, उनके बारे में हम लोग यहाँ पे जानने वाले हैं। तो यहाँ पे आप सबसे पहले देखोगे शुभमन गिल काफी अच्छा है, तीन मैचेस में एक सौ बहत्तर रन है, सत्तावन का एवरेज है, काफी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। साई सुदर्शन ने भी लगभग काफी अच्छा किया है, तीन मैच में एक सौ उन्नीस रन है, उनसठ का एवरेज है। शिखर धवन तीन मैच एक सौ पांच रन बावन का एवरेज। लियाम लिविंगस्टन का देखोगे दो मैचेस में चौरानवे रन है, चौरानवे का एवरेज है, यानी कि दो मैच सिर्फ एक ही मैच में ये आउट हुए हैं। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे कागिसो रबाडा है, बॉलिंग से काफी अच्छा है, तीन मैचेस में सात विकेट है। राशिद खान के तीन मैचेस में चार विकेट है। मोहित शर्मा का एक मैचेस में दो विकेट है। दर्शन नालकंडे का भी यहाँ पे एक मैच में दो विकेट है। नालकंडे को आप लोग जीएल की टीम में जरूर ट्राई कर लेना, ये आपके जीएल के काफी अच्छे पिक इस मैच में रहने वाले हैं। बाकी दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे जानते हैं इस वेन्यू पे कौन कौन अच्छा करता है। हेड टू हेड के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे जान लिया, अब हम लोग यहाँ पे वेन्यू पर भी देख लेते हैं इस वेन्यू पर कौन कौन अच्छा खेलता है। तो यहाँ पर आप देखोगे शुभमन गिल काफी बेहतरीन यहाँ पे इनका हेड टू हेड में रिकॉर्ड है और इस वेन्यू पर भी काफी अच्छा है। पंद्रह मैचेस में आठ सौ बासठ रन से बहत्तर का एवरेज है, जिसमें से तीन शतक और तीन अर्ध शतक इनके शामिल हैं इसी वेन्यू पे। तो ये आपके सीवीसी के भी इस मैच में काफी अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। साई सुदर्शन है, आठ मैचेस में तीन सौ रन है, छियालीस का एवरेज है। डेविड मिलर बारह मैच दो सौ चौसठ रन चवालीस का एवरेज, तो मिलर ने भी यहाँ पे काफी अच्छा किया है। शिखर धवन पांच मैचेस इन्होंने यहाँ पे खेले हैं, एक सौ अट्ठावन रन से उनतालीस का एवरेज है। जॉनी बेयरस्टो पांच मैच एक सौ अट्ठारह रन उनतालीस का एवरेज। इनके अलावा आप बॉलिंग से देखोगे तो बॉलिंग से आपको यहाँ पे सबसे अच्छा रिकॉर्ड किसी का देखने को मिलेगा तो मोहित शर्मा, ग्यारह मैचेस में पच्चीस विकेट हैं इसी वेन्यू पे। राशिद खान के यहाँ पे बारह मैच में पंद्रह, सॉरी बारह मैचेस में पंद्रह विकेट है, तो आप लोग यहाँ पे सबका देख के चल सकते हो। तो दोस्तों अब हमने यहाँ पे इस मैच के बारे में जान लिया, हर एक प्लेयर के बारे में जान लिया। अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो टेलीग्राम पर ही मिलेगी, तो जुड़ जाना। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग में मैंने यहाँ पे जॉनी बेयरस्टो को पिक किया है। इनके अलावा आप देखोगे रिद्धिमान साहा का ऑप्शन है, ओपनिंग करने आते हैं, विकेट कीपिंग करते हैं, इनको ट्राई कर सकते हो, अच्छे प्लेयर हैं। बाकी इनके अलावा जितेश शर्मा फर्स्ट बैटिंग में आप लोग चाहो स्मॉल लीग जीएल दोनों में ट्राई कर सकते हो, काफी अच्छी हिटिंग करते हो और अपनी टीम से विकेट कीपिंग भी यहाँ पे जितेश शर्मा कर रहे हैं। मैंने फिलहाल यहाँ पे जॉनी बेयरस्टो को ही पिक किया है। अब यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में देखोगे यहाँ पे मैंने शिखर धवन को लिया है, शुभमन गिल को लिया और यहाँ पे मैंने साई सुदर्शन को लिया। इन तीनों को मैंने यहाँ से पिक किया है। डेविड मिलर आपके फर्स्ट बैटिंग में ट्रंप पिक बन सकते हैं, हेड टू हेड में भी काफी अच्छा है और इस वेन्यू पर भी काफी अच्छा है। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे मिलर का हेड टू हेड में नहीं, वेन्यू पे ज्यादा अच्छा है, तो इनको अभी आप लोग यहाँ पे मिलर को फर्स्ट बैटिंग में आप लोग लेके जा सकते हो, अच्छे प्लेयर है, आपको फर्स्ट बैटिंग में काम करके दे सकते हैं। पी सिंह को आप लोग दोनों इनिंग में ट्राई कर सकते हो, ये भी टी ट्वेंटी के अच्छे खिलाड़ी है। हालांकि रिसेंट परफॉर्मेंस अगर आप इस सीरीज में देखोगे तो अभी तक उतना बड़ा स्कोर नहीं आया, पर आ सकता है, ये भी टी ट्वेंटी के अच्छे प्लेयर है। मैंने फिलहाल यहाँ पे साई सुदर्शन को ही पिक किया है। बाकी विजय शंकर को जीएल में ट्राई कर लेना, एस सिंह यहाँ पे उतने अच्छे हैं नहीं, बाकी नीचे यहाँ पे कोई नहीं खेल रहा है। तो फिलहाल दोस्तों मैंने यहाँ पे इन तीनों को पिक किया है। ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे यहाँ पे मैंने सैम करन को लिया है, उमर जाई को लिया है, लिविंगस्टन को लिया है, इन तीनों को मैंने यहाँ से पिक किया है। इनके अलावा तेवटिया है, बॉलिंग इनको मिल नहीं रही, बैटिंग करने काफी नीचे आ रहे हैं, आप लोग एक आध जीएल में ट्राई करना चाहो कर सकते हो, बाकी स्मॉल लीग के लिए उतने अच्छे रहेंगे नहीं। बाकी नीचे कोई नहीं खेल रहा है। बॉलिंग सेक्शन में देखोगे यहाँ पे मैंने राशिद खान को लिया है, मोहित शर्मा को लिया है। मोहित शर्मा फर्स्ट बॉलिंग में आपके मस्ट पिक रहेंगे, डेथ में बॉलिंग कराते हैं और इनका रिकॉर्ड भी हेड टू हेड वेन्यू दोनों पे अच्छा है। अर्शदीप सिंह को आप लोग ट्राई करना चाहो कर सकते हो, मेरी टीम में फिलहाल जगह नहीं बन पाई है, पर पंजाब किंग्स की टीम पहले बॉलिंग करती है, आप लोग लेके जा सकते हो। मैंने यहाँ पे रबाडा को लिया है, तीन मैचेस में सात विकेट हेड टू हेड पर है, काफी अच्छा है। बाकी यहाँ पे एच बरार आपके जीएल के पिक है, एन अहमद दोस्तों ये प्लेयर आपके ट्रंप पिक बन सकते हैं, काफी अच्छे स्पिनर हैं, इनको मैं ट्राई कर सकता हूँ। फिलहाल मैं नहीं ले पाया हूँ पर मैं इनको लेने की सोच रहा हूँ। मैंने यहाँ पे हर्षल पटेल को लिया है, जिनका सिलेक्शन आपको काफी कम देखने को मिलेगा, पर फर्स्ट बॉलिंग में ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेथ में आते हैं और विकेट टेकर है, तो मैंने इस वजह से फिलहाल पिक किया है। उमेश यादव आपको जीएल में रोटेट कर सकते हो, राहुल चहर भी आपके जीएल के अच्छे पिक है, इनको भी जीएल में ट्राई कर लेना। अभी जो यहाँ पे तीन मैचेस खेले हैं कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रही है पर आ सकती है, तो इनको जीएल में ट्राई कर सकते हो। नालकंडे का भी सिलेक्शन काफी कम है पर ये भी आपके जीएल के काफी अच्छे पिक रहने वाले हैं, तो इन दोनों को जीएल में जरूर रोटेट करना। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो नीचे इनमें से कोई खेल नहीं रहा, इनमें से कोई भी खेलता है उसका स्टार्ट आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल ही जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी सैम करन को दिया है, जो कि आपको बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे गिल को किया, आप लोग इनको रिवर्स कर सकते हो। इनके अलावा आपके पास जो अदर ऑप्शन यहाँ पे सीबीसी के रहेंगे वो यहाँ पे शिखर धवन रहेंगे। इनके अलावा अगर आप लोग देखोगे उमर जाई को कर सकते हो और इनके अलावा राशिद खान, तो ये थोड़े से ज्यादा बेस्ट ऑप्शन है। वैसे मेरे हिसाब से ये चार थोड़े से ज्यादा अच्छे हैं, तो आप लोग इनमें से जिसको करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।